चलिए तो बात करने वाले हैं indusind bank के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि स्टॉक्स के अंदर जो गिरावट अब तक हम लोगों को देखने को मिली है, तो वापस से रिकवरी का मूड तो दिख रहा है, बट देखिए उतना अच्छा खासा लेवल्स अभी तक बनते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। तो अब क्या होने वाला है, क्या Q4 के अंदर कुछ एक्शन हम लोगों को देखने को मिल सकता है? देखिए, जो मैं आपको लगातार बताता रहता हूँ कि कहीं ना कहीं जो एक्शन हमें बाजार के अंदर देखने को मिलता है, वही सारा गेम प्लान जो है बाजार के अंदर चल रहा है। देखिए, कोरोना वायरस पहले भी आया था और बाजार के अंदर हम लोगों को जो लेवल्स दिखाई दिए थे, लगातार मार्केट ने रिकवरी की थी। केसेस बढ़ते चले गए, बाजार ऊपर हम लोगों को मूव करता हुआ नजर आया। तो फिलहाल में क्या है कि केसेस अब भी बढ़ रहे हैं, तो बाजार के अंदर हम लोगों को हलचल दिखाई दे रही है, डाउन मूवमेंट दिखाई दे रहा है। ये भी बताया जा रहा है कि बाजार के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल सकती है, नीचे के लेवल्स दिखाई दे सकते हैं। बट कहीं ना कहीं आपको एक चीज़ समझ लेनी चाहिए कि Q4 के रिजल्ट आने वाले हैं, Q4 का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, तो उससे पहले या तो F I S, D I S भर भर के माल उठाएंगे, खरीदारी करेंगे, तो कहीं ना कहीं स्टॉक्स को गिराया जाएगा। जब भी तो वो खरीदारी कर पाएंगे, तब आप अगर जो है आप अपना माल जो है पैनिक में निकालेंगे तो वो खरीदेंगे। तो वही सारी कहानी जो है पूरे बाजार के अंदर इस समय हम लोगों को दिखाई दे रही। जो जो मेन मेन स्टॉक्स हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं, जो अच्छे खासे गिरते हुए नजर आए हैं, उनके अंदर भर भर के माल उठाया जा रहा है। जिन स्टॉक्स के अंदर F I S, D I S और बड़े बड़े दिग्गज की ज़्यादा होल्डिंग हम लोगों को दिखाई देती है, तो उनके अंदर ज़्यादा खरीदारी हम लोगों को इस समय दिखाई दे रही है। देखिए, मैं बात करने वाला हूँ indusind bank के बारे में। बहुत ही बेहतरीन ये Bank माना जाता है। जिस तरीके से अब तक लगातार जो है इसकी चाल हम लोगों को दिखाई दे रही है, ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आ रहे हैं। पिछले एक महीने में लगातार जो है गिरावट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है, वो भी लगभग 1040 के लेवल्स के आसपास से। बट अगर देखें तो पिछले छः महीने में बेहतरीन चाल जो हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है, 1100 से भी ऊपर के लेवल दिखाई दिए थे। नीचे की बात करें तो नौ सौ सत्रह रुपये तक ये स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया था फ्राइडे के सेशन में। वापस से देखें तो नौ सौ चौबीस रुपये के आसपास क्लोजिंग दिखाई दे रही है। अब सबसे बड़ी सवाल ये उठ रहा है कि स्टॉक्स को Q4 के नतीजों के आधार पर खरीद लिया जाए या फिर अभी और वेट किया जाए। देखिए, स्टॉक्स के अंदर जो है हम लोगों को ऊपर के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं, नीचे के लेवल भी हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। तो हमें अपने आप को दोनों तरीके से प्रिपेयर करना पड़ेगा कि स्टॉक्स अगर ऊपर चला जाएगा तो, तो हम मुनाफा इसके अंदर ले ही लेंगे, बट अगर नीचे स्टॉक्स ये चला गया तो हम इसका किस तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, नौ सौ चौबीस रुपये के आसपास ये स्टॉक्स दिखाई दे रहा है, बट घबराहट वाली स्थिति ये है कि नौ सौ चौबीस पर भी खरीदने की हिम्मत हम लोगों की नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि हमें लग रहा है कि बाजार के अंदर पैनिक है, कोरोना वायरस के केसेस लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो बिल्कुल आप इस लेवल के आसपास खरीदारी कर सकते हैं नौ सौ चौबीस रुपये के आसपास, बट शर्त सिर्फ एक ही है कि जितना भी माल खरीदना आप जो है चाहते हैं, सपोज that आप अगर आप हंड्रेड क्वांटिटी खरीदना, खरीदना चाहते हैं तो दस से डिवाइड कीजिएगा, दस क्वांटिटी आप यहाँ पे खरीद सकते हैं। गिर जाने तो जहाँ तक ये स्टॉक नीचे हम लोगों को जाता हुआ दिखाई देगा, सपोज that अगर आठ सौ भी पहुँच जाता है ना तो भी आप ही की ही जीत होने वाली है। और अगर इससे नीचे भी के लेवल आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलते हैं तब भी आपको जो है इसके अंदर खरीदारी ही करते चले जाना है। कहने का मतलब सिर्फ इतना सा ही है कि आपको सिर्फ ऊपर की नहीं नीचे की तैयारी कर करके चलनी है, जिससे क्या है कि स्टॉक्स लगातार जब गिरता हुआ चला जाएगा तो जब भी उसके अंदर हम लोगों को मूवमेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए लगातार रिकवरी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है। पिछले छः महीने से एक साल से तेज़ी का माहौल जो है स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को दिखाई दे रहा है। आपने देखा है कि दो सौ पैंतीस रुपये तक के लेवल स्टॉक्स के अंदर बनते हुए नजर आए थे, वहाँ से तेज़ी का माहौल दिखाई दिया था, बट अभी फिलहाल में पैनिक की स्थिति पैदा की जा रही है ताकि जो है हम लोग जो है आसानी से इसके अंदर माल ना उठा सके। फिलहाल में यही सारी सिचुएशंस को आपको इस समय देख के चलना है। क्यू फोर के नतीजे आने वाले हैं तो कहीं ना कहीं बड़ा एक्शन हमें इस कंपनी के अंदर भी देखने को मिलेगा। देखिए उस समय ये हाथ नहीं आएगा, हो सकता है कि एकदम से इसके अंदर इतना तगड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिले कि दिन में ही आपको चालीस से पचास रुपये ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आए। तो आपको सिर्फ नीचे की तैयारी करके चलनी है, थोड़ा थोड़ा माल जो है आपको खरीद के इस लेवल पर जो है नीचे की तरफ जो है बढ़ते जाना है। देखिए स्टॉक्स गिरता हुआ नजर आ रहा है और Bank के अंदर हम लोगों को जो स्थिति दिखाई दे रही है बैकएंड के अंदर वो कुछ और ही दिखाई दे रही है। देखिए सारी चीज़ों को मैं आपको एक एक करके समझाने की कोशिश करने वाला हूँ। सबसे पहले बात करने वाले हैं रेवेन्यू। देखिए सबसे पहले तो हमें यही चीज़ पता होनी चाहिए कि कंपनी के पास में इस समय किस तरीके की ग्रोथ हम लोगों को दिखाई दे रही है, पिछले चार पाँच सालों से किस तरीके का हम लोगों को कंपनी में इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है या फिर गिरावट देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं एनुअली, एनुअली मतलब साल दर साल। तो लगभग 2016 के अंदर कंपनी के अंदर हम लोगों को काफ़ी अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला था बिजनेस में। अब बिजनेस किस तरीके का है, देखिए Bank है तो आपको पता ही है, लोन वगैरह से सारी चीज़ रिलेटेड होने वाली है। कहने का मतलब है कि अगर लोन ज़्यादा होंगे तो कहीं ना कहीं ब्याज आय ज़्यादा Bank को होती हुई नजर आती है। तो फिलहाल में देखें तो ब्याज आय ठीक ठाक हुई थी, उसके बाद हमें 2017 के अंदर भी तेज़ी देखने को मिली, 2018, 2019, 2020 कैंडल स्टिक्स लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे। तो कहने का मतलब ये कि लगभग चार पाँच सालों के अंदर हमें इंप्रूवमेंट अभी फिलहाल के डेट में देखने को मिल रहा है। बट एक यहाँ पे स्थिति है वो भी आपको चेक कर लेनी चाहिए, वो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की। देखिए लॉन्ग टर्म में जरूर उछाल देखने को मिला है, बट कहीं ना कहीं आपको ये चीज़ भी देख लेनी चाहिए कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हम लोगों को किस तरीके की चाल Bank के अंदर दिखाई दे रही है। देखिए रेवेन्यू ठीक ठाक है, अगर गिरावट भी देखने को मिल रही है तो वापस से रिकवरी भी देखने को मिल रही है। तो कह सकते हैं कि ओवरऑल दिसंबर 2019 के क्वार्टर से लेकर दिसंबर 2020 का जो क्वार्टर हम लोगों को दिखाई दे रहा है वो ओवरऑल जो है पॉजिटिव ही दिखाई दे रहा है। ज़्यादा गिरावट भी नहीं देखने को मिल रही है और ज़्यादा उछाल भी नहीं देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों नतीजों पर जो है हमारी नज़र है ही, क्यू फोर के नंबर्स आने वाले हैं, तो उससे पहले हम देख लेते हैं कि जो पिछले नतीजे रहे थे वो किस तरीके के रहे थे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस के। तो सबसे पहले देखने की कोशिश करते हैं दिसंबर 2019 की, यानी काफ़ी समय बीत चुका है। तो सात हज़ार दो सौ चौरासी करोड़ के आसपास इंटरेस्ट इनकम यानी कि ब्याज आय Bank को हुई थी। उसके बाद में देखें तो सात हज़ार तीन सौ छियासी करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रही है। वापस से गिरावट देखने को मिली जून 2020 में। देखिए जून 2020 काफ़ी गिरावट वाला जो है हम लोगों को क्वार्टर दिखाई दे रहा है। एक कंपनी नहीं है, काफ़ी सारी कंपनियां ऐसी हैं जिसके अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिली है। देखिए उसके बाद की अगर बात करें तो थोड़ा उछाल देखने को मिला, सात हज़ार एक सौ सतहत्तर करोड़ के आसपास इंटरेस्ट इनकम हम लोगों को दिखाई दी, सात हज़ार दो सौ इकतालीस करोड़ के आसपास दिखाई दे रही है अभी हाल फिलहाल में, यानी कि दिसंबर 2020 में। अब नज़र होने वाली है हमारे अगले यानी कि क्यू फोर के नंबर्स पे। तो मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरीके से लगातार जो है Bank की इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है तो कहीं ना कहीं हम लोगों को उछाल देखने को मिल सकता है। बट देखिए हम बिल्कुल टोटली इस चीज़ पर फेथ नहीं कर सकते, विश्वास नहीं कर सकते कि हंड्रेड परसेंट जो है हम लोगों को जो है इंटरेस्ट इनकम बढ़ती हुई नजर आएगी। तो मैं आपको पहले ही समझा चुका हूँ कि स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को ऊपर की तैयारी करके नहीं चलनी है, हमें सिर्फ नीचे की तैयारी करके चलनी है, तभी अच्छा खासा मुनाफा हमारा हर स्थिति के अंदर देखने को मिलने वाला है।
अब अगर देखें तो टोटल इनकम 9000 करोड़ के आसपास आपको दिखाई दे रही थी दिसंबर 2019 में, उसके बाद 9100 करोड़, 8600 करोड़, 8700 और 8800। तो कहने का मतलब ये कि जो भी कुछ स्थिति हम लोगों को बढ़ती हुई नजर आ रही है वो पिछले तीन क्वार्टर से बढ़ती हुई नजर आ रही है। इसी तरीके से दोस्तों बात करते हैं नेट प्रॉफिट की। तो देखिए नेट प्रॉफिट लगभग 830 करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रहा है। उससे पहले देखें तो छः सौ तिरसठ करोड़ रुपए था, उससे पहले 510 करोड़। तो कहने का मतलब ये है कि नेट प्रॉफिट के अंदर भी हम लोगों को उसी तरीके का मोमेंटम दिखाई दे रहा है। पिछले चार क्वार्टर से लगातार नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, ये भी एक पॉजिटिव बात निकल के आ रही है। अब देख लेते हैं ग्रोस एनपीए और नेट एनपीए का। तो ग्रोस एनपीए जो कि पिछले क्वार्टर में हम लोगों को दिखाई दे रहा था लगभग 2.21% के आसपास, अगर अभी देखें तो लगभग 1.74% के आसपास दिखाई दे रहा है। गिरावट देखने को मिल रही है, पॉजिटिव बात निकल के आ रही है। इसी तरीके से अगर नेट एनपीए की बात करते हैं तो इसके अंदर भी हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है, तो यहाँ पर भी हमें पॉजिटिव बात ही देखने को मिल रही है। तो अगर देखें तो ओवरऑल हमें पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। तो दिक्कत वाली फिलहाल में कोई ऐसी स्थिति दिखाई नहीं दे रही है। अब अगर देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे किस तरीके की परफॉर्मेंस हमें Bank के अंदर दिखाई दे रही है। देखिए यहाँ पे आपको कुछ भी एक्सप्लेन करने की इसलिए आवश्यकता नहीं है कि कैंडल स्टिक्स से आपको सारी चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। 2016 से लेकर और 2020 तक की अगर स्थिति देखेंगे तो लगातार जो है इंटरेस्ट इनकम के अंदर हम लोगों को उछाल देखने को मिल रहा है। 11,580 करोड़ के आसपास हुआ करती थी, लगातार बढ़ी है, अट्ठाईस हज़ार सात सौ बयासी करोड़ रुपए के आसपास पहुंच चुकी है। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करते हैं टोटल इनकम की, तो यहाँ पर भी आपको कोई चीज़ बताने की आवश्यकता नहीं है। कैंडल स्टिक्स से आपको ईजिली जो है पता चल रहा है कि लगातार जो है हमें इंप्रूवमेंट देखने को मिल रही है Bank के अंदर। चौदह हज़ार आठ सौ सतहत्तर करोड़ लगातार बढ़ते बढ़ते हम लोगों को पैंतीस हज़ार करोड़ से भी ऊपर पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से बात कर लेते हैं नेट प्रॉफिट की। तो नेट प्रॉफिट के अंदर देखिए अप एंड डाउन जरूर देखने को मिला है, बट अगर ओवरऑल देखें तो पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है। दो हज़ार दो सौ छियासी करोड़ के आसपास दिखाई दे रही थी 2016 के अंदर, उसके बाद 2800 करोड़, 3600 करोड़, 3300 करोड़, वापस से देखें तो तेजी के संकेत दिखाई दे रहे हैं, चार हज़ार चार सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रही है। तो यहाँ पर भी आपको ओवरऑल पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें ग्रोस एनपीए और नेट एनपीए की किस तरीके की सिचुएशंस देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर देखिए टू परसेंट के आसपास है, पिछले साल भी टू परसेंट के आसपास है, तो कोई चेंज नहीं दिखाई दे रहा है। पर फिर भी आप इस चीज़ को थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सकते हैं कि पॉजिटिव सेंटिमेंट्स माने जा सकते हैं कि बढ़ता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। इसी तरीके से अगर बात करते हैं नेट एनपीए की, तो नेट नेट एनपीए के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपको पॉजिटिव मोमेंटम कंपनी के अंदर जो है दिखाई दे रहा है। Bank के अंदर एक बहुत बड़ा खेल खेला जा रहा है, जिस चीज़ को आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले प्रमोटर्स की होल्डिंग की अगर बात करते हैं तो देखिए इसके अंदर ये बड़ी-बड़ी मीनारें आपको दिखाई दे रही होंगी। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे प्लेज होल्डिंग आपको दिखाई दे रही है।
और ये प्लेज होल्डिंग मार्च 2020 के बाद में आपको बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही है, तो तेज़ी के पीछे ये भी कारण निकल के आ रहा है। दूसरी बात यह है कि चौदह दशमलव छः पाँच परसेंट के आसपास होल्डिंग थी, ये भी आप थोड़ा सा ऑब्जर्व कर सकते हैं कि हल्की आपको जो है ऊपर की तरफ मूव करती हुई नजर आ रही है, बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पर आपको पॉजिटिव संकेत मिल रहे हैं। दूसरा, अगर एफ I S की होल्डिंग देखें तो यहाँ पर अगर आप सही तरीके से एनालिसिस करेंगे तो पिछले दो क्वार्टर से उछाल देखने को मिल रहा है, चौवन दशमलव नौ तीन परसेंट के आसपास दिखाई दे रही है। तो देखिए वॉलेटिलिटी के हिसाब से बहुत ही शानदार ये स्टॉक्स इसलिए भी माना जाता है कि पचास परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी तो अकेले एफ I S लिए बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न भी आपको जल्दी जल्दी से स्टॉक्स के अंदर बनते हुए नजर आते हैं। तो बहुत ही बेहतरीन जो है इस समय प्रॉस्पेक्टस हम लोगों को दिखाई दे रहा है। दूसरी ओर देख लेते हैं डी I S की, तो पिछले तीन क्वार्टर इनके लिए भी पॉजिटिव रहे हैं। हाँ, ये बात जरूर है कि पिछले क्वार्टर से गिरावट जरूर देखने को मिली है, बट अगर देखें तो ओवरऑल मोमेंटम हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। इसी तरह से अगर बात करें पब्लिक की होल्डिंग की, तो इनकी तरफ से भी अच्छा खासा रुझान हमें Bank के अंदर देखने को मिल चुका है। पहले तो लगातार खरीदारी हम लोगों को दिखाई दे रही थी, उसके बाद लगातार गिरावट इसके अंदर हम लोगों को दिखाई दे रही है, बट अगर देखें तो ओवरऑल मोमेंटम पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये Bank इस समय हम लोगों को दिखाई दे रहा है। तो लॉन्ग टर्म में होल्ड कीजिएगा और नीचे की तैयारी आपको करके चलनी है। स्टॉक्स के अंदर ऊपर के बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचना है, तभी आपका अच्छा खासा पैसा जो है बनता हुआ नजर आएगा। दूसरी बात यह है कि क्वांटिटी बहुत ही कम कर दीजिएगा, जितनी ज़्यादा क्वांटिटी होंगी उतना कहीं ना कहीं हम लोगों के लिए पैनिक वाली स्थिति हो जाती है, और जितने कम शेयर्स हमारे होंगे तो उतना अच्छा खासा मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर जब भी मिलता है तो हम कहीं ना कहीं जो है एवरेज बना सकते हैं। अगर गिरावट हम लोगों को देखने को मिलती है तो वापस से जो है स्टॉक्स के अंदर मोमेंटम ऊपर की तरफ देखने को मिलता है तो अच्छे खासे रिटर्न भी बनते हुए नजर आते हैं। दोस्तों, अगर आप डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप ऐसी कंपनियों के साथ में जो है जुड़िएगा जो आपसे लॉन्ग टर्म में किसी भी तरीके का डिलीवरी पे ब्रोकरेज चार्ज वगैरह ना वसूलती हो। तो दोस्तों, एक कंपनी है UPSTOX, आप चाहें तो उस कंपनी के साथ में जुड़ सकते हैं। लॉन्ग टर्म डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, किसी भी तरीके का ये होल्डिंग पे चार्ज आपसे नहीं लेती है। दूसरी बात यह है कि अभी फ़िलहाल में कंपनी के अंदर एक ऑफर चल रहा है, कंपनी खोल रही है फ्री में डीमेट अकाउंट, किसी भी तरीके का कोई अकाउंट ओपनिंग चार्ज कंपनी आपसे नहीं ले रही है। अगर आप इसके अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो आप नीचे लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, वहाँ से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.